अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। Welcome back to my channel. तो चलिए शुरू करते हैं आज का व्लॉग। अगर व्लॉग पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये ज़ुहान के लिए मैंने छोटा सा लंच बॉक्स लिया है शॉर्ट ब्रेक के लिए, क्योंकि शॉर्ट ब्रेक में मैं उसे बस कभी ड्राई फ्रूट्स, कभी नमकीन या कभी बिस्किट बस ऐसे ही दे देती हूँ। तो बस छोटा सा मैंने लंच बॉक्स लिया था जो आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर पाई थी। और ये हो गया नेक्स्ट मॉर्निंग। नेक्स्ट मॉर्निंग मैंने सारे डॉर्मेट्स को धोया। एक राउंड का मैं कपड़ा जो था वो धो चुकी थी। उसके बाद मैंने सोचा कि सारे डॉर्मेट्स भी आज ही धो देती हूँ, नहीं तो फ्राइडे आ जाएगा तो फिर मैं धो नहीं पाऊँगी, इसलिए मैंने मशीन में डाल दिए थे और 15 मिनट्स के लिए लगा दिया था। और उसके बाद जो सेटिंग था उसको स्ट्रॉन्ग पे मैंने डाल दिया था, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग होता है तो फिर मैंने सोचा कि इसे स्ट्रॉन्ग पे डालूँगी तो जल्दी हो जाएगा। तो बस इसे मैंने स्ट्रॉन्ग पे सेट कर दिया। उसके बाद मैं आपसे मिल रही हूँ सीधे रात को। ये मैंने दूध को गर्म कर लिया था, उसके बाद उसे अच्छे से ठंडा कर लिया था, मतलब नीम गर्म था। उसके बाद मैंने इसमें दही का जो थोड़ा सा बचा था बस वो मैंने ऐड कर दिया, क्योंकि मुझे दही जमाना है तो मैंने बस थोड़ा सा डाल दिया है। और उसके बाद इसे थोड़ा सा स्पून से मैंने हिला के उसे कवर कर दिया है और एक कपड़े में लपेट के रख दिया है। ये ठंडे में नहीं जम पाता है। अगर आप इसे ऐसे कवर करके रखेंगे तो आपका दही जो है बहुत ही अच्छे से जम जाएगा। आपको नेक्स्ट मॉर्निंग मैं दिखाऊंगी। ये देखिए नेक्स्ट मॉर्निंग भी हो गया है और हमारा दही कितने अच्छे से जम भी चुका है, आप देख सकते हैं। घर का बना हुआ दही बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत ही हेल्दी भी होता है। जैसे बाहर का दही जो होता है वो क्लीनिंग से नहीं बनाते हैं, बट हम लोग जो घर में बनाते हैं बहुत ही क्लीनिंग से बनाते हैं तो अच्छा बनता है और अपने आप को भी फील होता है कि हाँ हमारा दही जो है बहुत ही सेफ़ है। और हमारे यहाँ बोला जाता है कि बारिश में दही नहीं खाना चाहिए बाहर का। अगर आप घर में जमा के खाते हैं तो काफ़ी अच्छा होगा आपके लिए, आपके हेल्थ के लिए काफ़ी बेस्ट होगा। तो ये हो गया दोपहर का टाइम। तो मैं आप लोगों के साथ दही और आलू की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, यानी कि दही और आलू की सब्ज़ी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। जैसे कि टोमेटो बहुत ज़्यादा महंगा है तो सब खाना अवॉइड करना चाहते हैं कि बहुत महंगा है तो छोड़ो नहीं खाते हैं, तो इसलिए मैंने आप लोग के साथ दही और आलू की सब्ज़ी की रेसिपी शेयर की है ताकि आप लोग कुछ हेल्पफुल हो सके मेरे वीडियो से। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। तो ये मैंने पैन चढ़ा दिया है, पैन में मस्टर्ड ऑयल डाला है। आपको मस्टर्ड ऑयल यूज़ करना है, नहीं तो आप रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। जो आपको पसंद है वो यूज़ करिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद मैंने थोड़ा सा यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड किया है, उसे अच्छे से कुक कर लिया था, मतलब 10 सेकंड के लिए। उसके बाद मैंने आलू को ऐड कर दिया। आलू जो हमारा है उसे थोड़े मोटे पीस में कट करना है आपको, क्योंकि अभी हमें फ्राई भी करना है और बाद में भी कुक करना रहेगा।
उसके बाद हमें नमक को भी यहीं पे ऐड कर देना है ताकि हमारा आलू जो है फ्राई करने के टाइम पे सॉफ्ट हो जाए, क्योंकि अभी फिफ्टी परसेंट तक सॉफ्ट हो जाएगा तो फिर बाद में भी हमें फिफ्टी परसेंट ही सॉफ्ट करना रहेगा, तो जल्दी कुक हो जाता है अगर आप नमक यहीं पे ऐड कर देंगे तो। और हमारा कैमरा जो है यहाँ पे थोड़ा सा ब्लर हो गया है तो इग्नोर करिएगा। फिर उसके बाद मैंने आलू को निकाल दिया था पैन से। उसके बाद मैंने फिर से मस्टर्ड ऑयल डाला, उसको अच्छे से हीट कर लिया था ताकि जो स्ट्रॉन्ग फ्लेवर हो वो चला जाए मस्टर्ड ऑयल का। उसके बाद मैंने यहाँ पे ज़ीरा, तेज़पत्ता, दो से तीन लौंग, दो से तीन इलायची डाला। उसके बाद इसे थोड़ा सा फ्राई किया। उसके बाद मैंने यहीं पे लहसुन की कली भी ऐड कर दी है, जो मैंने पतले पतले पीस में कट किए थे उसे ऐड कर दिया है। उसके बाद थोड़ा सा क्रैकल किया मैंने उसे। उसके बाद मैंने यहाँ पे प्याज को ऐड कर दिया। ये प्याज जो हमारा दो बड़े साइज़ का प्याज मैंने लिया था और इसे बहुत ही बारीक सा आपको चॉप करना है ताकि हमारा प्याज जो है फ्राई करने के टाइम पे ही सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद हाफ फ्राई हो गया था प्याज। उसके बाद मैंने यहीं पे जो अदरक का टुकड़ा मैंने क्रश किया था वो ऐड किया। उसके बाद मैंने यहीं पे हरी मिर्ची भी ऐड कर दिया था। हरी मिर्ची मैंने ज़्यादा ऐड नहीं किया था, बस तीन हरी मिर्ची मैंने कट किया था। जब तक हमारा प्याज और सारे मसाले फ्राई हो रहे हैं तब तक मैं दही में मसाले ऐड कर लेती हूँ। ये मैंने दही ले लिया जो मैंने रात को जमाया था, आप लोगों ने देखा था, बस वही दही है। ये दही मैंने ले लिया है। अगर आपके पास दही घर का नहीं है तो आप बाहर का भी दही ले सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। एक कटोरी मैंने दही लिया है। उसके बाद मैंने एक स्पून ज़ीरा पाउडर ऐड किया है, धनिया पाउडर हाफ़ स्पून और हल्दी पाउडर अपने हिसाब से ऐड करिएगा। गरम मसाला मैंने हाफ़ स्पून ऐड किया है और चिली पाउडर भी मैंने बहुत ही कम यूज़ किया क्योंकि मेरे घर में बच्चे अगर खाएंगे तो फिर बहुत स्पाइसी हो जाएगा, क्योंकि मैंने चिली ग्रीन चिली भी ऐड किया है, इसलिए मैंने चिली पाउडर बहुत कम यूज़ किया है। उसके बाद इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है। प्याज भी हमारा फ्राई हो चुका था। उसके बाद मैंने दही में जो मसाला मिक्स किया था बस उसे ऐड कर दिया है और थोड़ा सा हल्का सा मैंने पानी भी यहीं पे ऐड कर दिया ताकि हमारा मसाला और दही जो है अच्छे से मिक्स हो जाए। और यहीं पे आपको गैस का फ्लेम थोड़ा सा ऑफ करके उसके बाद दही को ऐड करना है, नहीं तो हमारा दही जो है वो फट जाएगा। बस उसे अच्छे से मिक्स कर देना है और नमक भी यहीं पे ऐड कर देना है आपको। अब मैं इसे कवर करके कुक करूँगी, मतलब कि टेन मिनट्स तक का ऐसे कुक करूँगी ताकि हमारा पानी जो है वो ड्राई हो जाए। और यहीं पे मैंने धनिया का पत्ता जो होता है उसका डंठल मैंने यूज़ किया था। डंठल से क्या होता है ना, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो मैंने जो मोटे मोटे धनिया के पत्ते थे उसे ऐड कर दिया डंठल के साथ। अब मैं इसे थोड़ी देर कुक करूँगी, पानी पूरी तरह ड्राई हो जाएगा। उसके बाद मैंने आलू को ऐड कर देना है। यहाँ पे जो मैंने आलू फ्राई करके पहले रखे हुए थे बस वो ऐड कर देना है। उसके बाद इसे लो फ्लेम पे कवर करके कुक करना है आपको।
चलिए चेक कर लेते हैं हमारा आलू कुक हुआ है या नहीं। ये देख सकते हैं आपकी आलू हमारा बहुत ही अच्छे से कुक हो चुका है। उसके बाद मैंने जो गार्निश के लिए धनिया का पत्ता रखा हुआ था वो ऐड कर दिया है। आप देख सकते हैं हमारा आलू जो है दही आलू कितना अच्छा बना है, देखने में तो बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत ही टेस्टी लग रहा है और खाने में भी वाकई में गाइस बहुत ही अच्छा बनता है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और घर में आपको सबको बना के खिलाना है और फीडबैक भी देना है ताकि मैं और भी अच्छी वीडियो ला सकूँ।